जय हिंद। दोस्तों, हमारे समाज में नए जमाने के साथ साथ बहुत कुछ दोस्तों मतलब इम्प्रूव हो रहा है। पेंट में अगर आप लोग देखिए तो पहले से दोस्तों व्हाइट सीमेंट का प्रचलन था, फिर प्लास्टिक पेंट आया, इमल्सन पेंट आया, डिस्टेम्पर आया, उसके बाद टेक्सचर आया, पुट्टी आया। लेकिन अभी दोस्तों पता है, अगर एक आपका घर पर एक रिच क्वालिटी का पेंट करने के लिए दोस्तों अभी घर पर स्टोको पेंट करना जरूरी होता है दोस्तों, एक अच्छा लुक देने के लिए। अब आपके दिमाग पर आएगा कि स्टोको है क्या, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जैसे घर पर दोस्तों आप लोग मार्बल या फिर टाइल्स लगवाता है दोस्तों फ्लोर पर, वैसे ही आपका दीवारों में पेंट करने के बाद दीवार पर लगेगा, आप ऐसे हाथ देंगे तो आपको लगेगा कि हमने मार्बल पर हाथ दिया है। अब आप कहेंगे कि भैया एक पेंट मार्बल जैसा इतनी स्ट्रांग या फिर मार्बल से ज़्यादा इतनी चिकनाईपन कैसे हो सकता है? दोस्त मैं आपको बता दूं कि स्टोको पेंट जो है वो हमारे इंडिया पर अभी प्रचलन हुआ है, लेकिन खास करके यूएस कहो, यूरोप कहो या फिर अमेरिका, इन सारे जगह पर ज़्यादा उपयोग होता है दोस्तों। और हमारी इंडिया पर खास करके एशियन पेंट ने रॉयल का, रॉयल प्ले का दोस्तों रॉयल स्टिको को बनाया है। अब आप लोग कहेंगे कि भैया इतना खर्चा कितना आएगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि स्टोको पेंट जो है आपका रूम पर सिर्फ एक रूम को, एक वॉल को हाईलाइट कर सकता है दोस्तों। चारों तरफ आप लोग कहेंगे करेंगे तो देखने में आपका रूम कबाड़ खाना जैसे लगेगा। सिर्फ एक रूम को, मान लीजिए आपका रूम है और इस रूम पर दोस्तों आपका जो पालंग होता है, जो जिस पर हम लोग दोस्तों सोता है रात को, पालंग के पीछे एक वॉल्स को भाई साहब हाईलाइट करने के लिए उसको लगा दिया। या फिर आपका जो डाइनिंग होता है, डाइनिंग का एक वॉल पर स्टोको पेंट को करेंगे तो उसका जो रिच क्वालिटी देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा दोस्तों। अब आप लोग कहेंगे कि भैया इसका थोड़ा प्रोसेस बताइए या फिर खर्चा कितना आएगा। 2024 में अगर हम लोग स्टो स्टोको पेंट को करेंगे तो कितना खर्चा आएगा, और थोड़ा प्रोसेस बता दीजिए ताकि हमें भी कुछ आइडियाज़ मिल जाए स्टोको के बारे में। तो दोस्तों स्टोको पेंट जो होता है, मैं इसका प्रोसेस थोड़ा बता देता हूँ। स्टोको पेंट दोस्तों, जैसे ये आपका प्लास्टर का दीवार है, इस दीवार को आपको करना है स्टोको पेंट। सपोज एक हमारा दीवार है, तो इस दीवार जो है हमारा ये टेन बाई टेन का है, यानी कि कुल मिलाकर दीवारों का सौ स्क्वायर फीट हमारा हुआ। अब इस सौ स्क्वायर फीट में हमारे स्टोको पेंट करने का खर्चा कितना आएगा ये हमें निकालना है। तो स्टोको पेंट जो होता है, स्टोको पेंट करने से पहले आपको प्राइमर, पुट्टी और प्राइमर करना जरूरी है, क्योंकि दीवार को सबसे पहले हमें बेस बनाना होता है दोस्तों। आपका शकल जो है दीवार को जब आप दी, दीवार के पास जाएंगे तो आपका शकल आईना की जैसा, मिरर की जैसा आप लोग देख सकता है दोस्तों। यही होता है स्टोको पेंट का पावर। तो सबसे पहले दीवार को एक कोट प्राइमर कर, कर दीजिए, दो कोट का एक्रेलिक वॉल पुट्टी कर दीजिए, एक कोट भी आप लोग कर सकते हैं दोस्त। और फिर प्राइमर करें। करने के बाद आपको स्टोको पेंट जो होता है, स्टोको मिरर पेंट जो होता है भैया, पहला कोट पुट्टी जैसा बिल्कुल सही से आपको ढंग से कर लेना है। अब करने के बाद छः सात घंटा कम से कम सुखाना है। लोग एक गलती बहुत जगह पर ये कर ही देता है, हमने खूब देखा है कि भैया दो घंटा नहीं जाते जाते दोस्तों उस स्टोको पेंट जिस पर अप्लाई किया है भैया, उसका जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो करना शुरू कर देता है। गलत है दोस्तों, जब तक सूखेगा छः सात घंटा के बाद तो एक और भी ज़्यादा बेहतरीन होगा अब जिस स्टोको पेंट को करना चाहता है। तो पहला कोट आपने स्टोको का कर दिया है। करने के बाद दोबारा कोट में आपको क्या करना है, एक पैटर्न बनाना है दोस्तों। स्टोको का जो टेक्सचर होता है, आपको आप जिस सेट्स पर, जिस कलर पर उसको लेना चाहता है, लाइक मार्बल सेट्स लो या फिर ग्रेनाइट सेट्स लो या फिर टाइल सेट्स लो, आप जिस भी सेट्स को लेना चाहते हैं जिसका पैटर्न आप लोग बनाना चाहता है उसको आपको करना होगा। और करने के बाद जब हो जाए तब तब दोस्तों आपको बाफिंग करना होगा। अब बाफिंग करने के बाद दोस्तों आपका जो वॉल है वो बिल्कुल भी रेडी हो जाएगा। तो ये प्रोसेस होता है। अब सवाल है कि भैया चलो ठीक है, प्रोसेस को हमने थोड़ा जान लिया, आइडियाज मिल चुका है, इतना बता दो कि एक टेन बाई टेन हमारा एक एक ही रूम है, तो इसको करने में स्टोको का कितना रुपया खर्चा आएगा। तो दोस्त अगर मैं आपको क्लियर करके बता दूं कि अगर आप लोग 2024 में आपका एक रूम का एक दीवार जिसका लगभग टेन बाई टेन यानी कि सौ स्क्वायर फीट है, उसको अगर आप लोग स्टोको करेंगे तो आपका खर्चा अप्रोक्स पंद्रह से लेकर सोलह हजार रुपया आएगा, यानी कि डेढ़ सौ रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका लेबर विथ मटेरियल लग जाएगा दोस्तों। क्योंकि एक ही दीवार को आपको हाईलाइट करना है, चाहे आप लोग आपका तीन रूम है तो तीन रूम को आपको स्टोको करना होगा। लोग इसलिए इसको नहीं करता है दोस्तों क्योंकि इसका कॉस्ट ज़्यादा होता है और उतना लोगों को नॉलेज भी नहीं होता है। तो जब भी स्टोको कराए एक ट्रेनर प्रोफेशनल जो कारीगर है उससे ही दोस्तों स्टोको कराए। खर्चा मैंने बता दिया पंद्रह हज़ार से सोलह हज़ार के ऊपर में जाएगा नहीं, लेकिन आपको एक बेस्ट अच्छा रिच मार्बल फिनिश पैटर्न का दोस्तों लुक मिल जाएगा। कल फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।